जय हिंद, स्वागत है आप सभी का फिर एक बार आपके अपने चैनल Abhyuday Classes UP पर। तो आज के इस वीडियो में हम अपना CTET सीडीपी का previous year question discuss करने वाले हैं, जो हमारा 20 अगस्त 2023 को हुआ था। उस पेपर को आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे, उस पर देखेंगे कि कैसा पेपर आया था। तो चलिए देखते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ एक बार से चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे, चैनल से जुड़े रहें और वीडियो पसंद आएगी आपको तो लाइक एंड शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। ये वीडियो आपको पेपर वन और दो जो हमारा सेकेंड पेपर है दोनों के लिए हेल्पफुल होगा। चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से किसने सामान्य बुद्धि की अवधारणा की आलोचना की और बुद्धि का एक वैकल्पिक सिद्धांत प्रस्तावित किया है? आपको बताना है कि इनमें से किसने सामान्य बुद्धि की जो अवधारणा है उसकी आलोचना की है और बुद्धि का एक वैकल्पिक सिद्धांत प्रस्तावित किया है। जीन पियाजे, हावर्ड गार्डनर या लेव वायगोत्स्की या चार्ल्स स्पीयरमैन, इनमें से किसने किया हुआ है? तो ऑप्शन जो सेकेंड है हमारा हावर्ड गार्डनर, ये बिल्कुल ही सही उत्तर है हमारा। हावर्ड गार्डनर ने सामान्य बुद्धि की अवधारणा की आलोचना की है और बुद्धि का एक वैकल्पिक सिद्धांत प्रस्तावित किया है। इन्होंने बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया है जो हमारे एट टाइप्स के हैं, आठ प्रकार दिए इन्होंने बुद्धि के। कौन कौन से हैं वो आठ प्रकार, उसे आप ध्यान में रखेंगे। पहला है लिंग्विस्टिक यानी कि भाषाई बुद्धि, स्थानिक बुद्धि, प्राकृतिक बुद्धि, इंट्रापर्सनल और इंटरपर्सनल, बॉडली काइनेस्थेटिक, म्यूजिकल और लॉजिकल मैथमेटिकल। इन्होंने ये आठ प्रकार बुद्धि के दिए हुए हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा। लॉरेंस कोहलबर्ग के सिद्धांत की आलोचना कैरल गिलिगन द्वारा क्यों की गई थी? आपको ये बताना है कि इनके जो सिद्धांत है उसकी आलोचना इन्होंने क्यों की थी। पहला है नैतिक तर्क में लैंगिक भिन्नताओं की उपेक्षा करने के लिए की गई है। दूसरा, विश्लेषण के मात्रात्मक तरीकों को लागू नहीं करने के लिए की गई है, या नैतिक विकास का एक चरण सिद्धांत प्रस्तुत करने के लिए की गई है, या वास्तविक जीवन की स्थितियों के माध्यम से तथ्यों को एकत्र करने के लिए की गई है। आपको बताना है इन चारों ऑप्शन में से कौन सा सही है। तो ये है हमारा ऑप्शन नंबर वन जो है नैतिक तर्क में लैंगिक भिन्नताओं की उपेक्षा करने के लिए की गई है। कैरल गिलगन जो थी इनकी ही शिष्य थी। ठीक, तो इन्होंने इनकी इस मामले में उपेक्षा की है, नैतिक तर्क में लैंगिक भिन्नताओं की उपेक्षा करने के लिए इनकी आलोचना की है कैरल गिलगन ने। लॉरेंस कोहलबर्ग का जो सिद्धांत है उसे जेंडर बायस्ड थ्योरी के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे। और कोहलबर्ग का जो सिद्धांत है हमारा वो थ्री लेवल में, लेवल अगर आपसे पूछता है तो थ्री लेवल और स्टेज पूछता है तो हमारा सिक्स स्टेज हो जाएगा। ठीक, स्टेज कितने हैं? सिक्स है और लेवल थ्री है।
जैसे हमारा पहला लेवल है प्री कन्वेंशनल लेवल, दूसरा कन्वेंशनल लेवल यानी कि पारंपरिक चरण, और तीसरा है पोस्ट कन्वेंशनल। अब इन तीनों को फिर सिक्स स्टेज में किया गया है। इन दोनों में जैसे तीनों में दो दो स्टेज है हमारे, ठीक, स्टेज वन, स्टेज सेकेंड और थर्ड, फोर्थ ऐसे करके। अब ये आप इसका जो ये तीनों लेवल है हमारे उसका आप एज भी याद रखेंगे। जैसे पहला है हमारा प्री कन्वेंशनल लेवल, इसका है चार से दस वर्ष तक की ये अवस्था है। दूसरा जो है हमारा पारंपरिक चरण यानी कि कन्वेंशनल लेवल, ये दस से तेरह वर्ष का है, ठीक, इसकी आयु दस से तेरह है और पोस्ट कन्वेंशनल का तेरह एंड तेरह से एबव है, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों को भी आप ध्यान में रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक शिक्षिका अपने विद्यार्थियों को अधिसंज्ञानात्मक कौशल विकसित करने में मदद करना चाहती है, निम्नलिखित में से कौन सी रणनीति सबसे प्रभावी होगी? आपको बताना है। ऑप्शन नंबर वन जो है हमारा, विद्यार्थियों को अभिप्रेरित करने के लिए लगातार ग्रेड और प्रतिपुष्टि जो है वो प्रदान करना, या विद्यार्थियों को प्रोत्साहित करना कि वे स्वयं अपने अधिगम पर चिंतन करें और अपनी प्रगति का मूल्यांकन करें, विद्यार्थियों को याद करने के लिए पाठ सौंपना और उन्हें पाठ्यपुस्तक से जानकारी दोहराने के लिए प्रोत्साहित करना, या है हमारा विद्यार्थियों को सभी सीखने के कार्यों के लिए विस्तृत और निर्देशात्मक निर्देश प्रदान करना। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है। सबसे पहले तो आपको बता दें कि जो पहला ऑप्शन है हमारा, विद्यार्थियों को अभिप्रेरित करने के लिए लगातार ग्रेड और प्रतिपुष्टि प्रदान करना, ये बिल्कुल ही गलत रणनीति होगा, सही नहीं होगा, ठीक। उसके बाद जो है हमारा विद्यार्थियों को याद करने के लिए पाठ सौंपना, रटाना नहीं है बच्चों को कुछ भी, हाँ ये इतना तुम रट लो, ये चीज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। विद्यार्थियों को सभी सीखने के कार्यों के लिए विस्तृत और निर्देशात्मक निर्देश प्रदान करना भी उचित नहीं होता है। तो इसमें जो हमारा एक सबसे अच्छा हमारा पॉइंट है वह है विद्यार्थियों को प्रोत्साहित करना कि वे स्वयं अपने अधिगम पर चिंतन करें और अपनी प्रगति का मूल्यांकन करें स्वयं ही, ठीक। इसमें ऑप्शन सेकेंड हमारा बिल्कुल ही सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये है अजर्शन और रीजन वाला हमारा क्वेश्चन। इसको देखते हैं, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। इसमें आपको सही विकल्प का चयन करना है। अभिकथन जो है हमारा अजर्शन है, शिक्षकों को संकल्पना को मजबूत करने के लिए विद्यार्थियों को अपने स्वयं के संकल्पना के उदाहरणों और गैर उदाहरणों की पहचान करने के लिए कहना चाहिए। और इसका रीज़न जो दिया हुआ है वह है, उदाहरणों के बारे में सोचने से संकल्पना को मजबूत किया जाता है, जबकि गैर उदाहरण जो होते हैं वो विद्यार्थी को भ्रमित करते हैं।
तो ये बिल्कुल ही हमारा गलत है। जो गैर उदाहरण होते हैं विद्यार्थियों को भ्रमित नहीं करते हैं। तो हमारा रीजनिंग क्या हुआ, रीज़न गलत हो गया। लेकिन अजर्सन जो हमारा दिया है वह है शिक्षकों को संकल्पना को मजबूत करने के लिए विद्यार्थियों को अपने स्वयं के संकल्पना के उदाहरणों और गैर उदाहरणों की पहचान करने के लिए कहना चाहिए। ये हमारा बिल्कुल ही सही हो गया। अभिकथन जो है सही है, लेकिन जो रीज़न दिया है इसका ये गलत है। तो इसमें हो जाएगा ए सही है परंतु आर गलत है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा सही है। ठीक, अब आगे देखते हैं। अधिगम के सामान्य सिद्धांत बताते हैं कि विद्यार्थी बेहतर रूप से सीखते हैं यदि शिक्षक को क्या करना चाहिए। पहला है ऑप्शन हमारा, पहले अवधारणा को उसके प्रतीकात्मक रूप में प्रस्तुत करें और फिर उसे भौतिक रूप पर लाएं, या पहले उस पर चर्चा करें जिसके बारे में विद्यार्थी को नहीं पता है, फिर उस पर आए जो विद्यार्थी पहले से जानता है। या तीसरा ऑप्शन हमारा जो थर्ड है, पहले अवधारणा का संपूर्ण रूप से परिचय दें और उसकी बारीकियों पर, फिर उसके बारीकियों पर आएँ। या पहले तर्क और कारण के संदर्भ में अवधारणाओं पर चर्चा करें और फिर विचारों को सत्यापित करने का अवसर दें। तो अब इसमें हमको बताना है कि ऑप्शन कौन सा हमारा सही होगा। पहले अवधारणा को उसके प्रतीकात्मक रूप में प्रस्तुत करें और फिर उसको भौतिक रूप पर लाएं, ये बिल्कुल ही नहीं होगा। और दूसरा हमारा दिया है कि पहले उस पर चर्चा करें जिसमें को विद्यार्थी को पता ही नहीं है, पहले उस चीज़ पर हम चर्चा करें, ऐसे कैसे होगा, फिर विद्यार्थी उससे रिलेट करके उसको समझेंगे कैसे, समझ ही नहीं पाएंगे। ठीक, तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम उस चीज़ को जो छात्र पहले से जानते हैं उनके पूर्व ज्ञान से हमें जोड़ के पढ़ाना रहता है। तो ये चीज़ बिल्कुल ही हमारे यहाँ पे गलत हो जाएगा। विद्यार्थी को जो नहीं पता है पहले उस पर चर्चा करें और फिर जो विद्यार्थी जानते हैं उसको पढ़ाएं, ये नहीं होता है। ठीक, तो यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन थर्ड है वो बिल्कुल ही सही है। पहले अवधारणा का संपूर्ण रूप से परिचय दें और फिर उसकी बारीकियों पर आएँ। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा प्रश्न बच्चों की समालोचनात्मक व रचनात्मक चिंतन को बढ़ावा देता है? आपको बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से आप कैसा प्रश्न करेंगे बच्चों से जो उनके समालोचनात्मक व रचनात्मक चिंतन को बढ़ावा देगा। पहला है, पानी के बचाव के लिए सबसे अच्छा तरीका कौन सा हो सकता है और क्यों? दूसरा, आपके शहर में पानी कहाँ से आता है? तीसरा, आपके देश में कुल कितने राज्य और कितनी राजधानियाँ हैं? या आपके देश का नाम व मानचित्र पर इसकी भौगोलिक स्थिति क्या है? इनमें से आप कैसा प्रश्न छात्रों से करेंगे जिससे उनका समालोचनात्मक या रचनात्मक चिंतन का उनमें विकास हो या बढ़ावा मिले? तो ये हमारा हो जाएगा ऑप्शन जो फर्स्ट है, पानी के बचाव के लिए सबसे अच्छा तरीका कौन सा हो सकता है और क्यों हो सकता है। इस टाइप के जब आप प्रश्न पूछते हैं तो बच्चों में क्या होता है, समालोचनात्मक व रचनात्मक चिंतन बढ़ता है। जैसे कि अगर आप यहाँ पे पूछते हैं आपके शहर में पानी कहाँ से आता है, तो जहाँ से पानी आएगा बच्चों को पता होगा तो बताएंगे ही, अवश्य ही बताएंगे। तो ये उतना इनमें नहीं रचनात्मक चिंतन का विकास नहीं हो पाएगा। अगर आप पूछ देंगे आपके देश में कुल कितने राज्य और राजधानियाँ हैं, तो वो बच्चे आराम से बता देंगे इतने राज्य इतनी राजधानियाँ, आपके देश का नाम क्या है, बच्चे आराम से बता देंगे हमारे देश का क्या नाम है, उसका मानचित्र पर इसकी भौगोलिक क्या स्थिति है। ये सारे क्वेश्चन कैसे हैं, इन सारे क्वेश्चन से छात्रों में समालोचनात्मक रचनात्मक चिंतन नहीं बढ़ेगा, नहीं उसको बढ़ावा नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप ऐसे क्वेश्चन करते हैं जैसे पानी के बचाव के लिए कौन सा तरीका सर्वोत्तम है या कौन सा तरीका सबसे बेहतर है, अगर ये तरीका बेहतर है तो क्यों, अगर इस टाइप के क्यों या कैसे, आप ये सारे प्रश्न इस टाइप के करते हैं तो इनसे क्या होता है, बच्चों में रचनात्मक चिंतन को बढ़ावा मिलता है, जिससे वो सोचते हैं हर वे में, हर तरफ वो सोचेंगे कि आखिर कौन सा ऐसा तरीका है जो सबसे बेहतर है, किस तरह से हम पानी को बचा सकते हैं और इसको बचा सकते हैं तो क्यों बचा सकते हैं, कैसे बचा सकते हैं, ये सारे बिंदु पर वो विचार करेंगे, हर ओर से हर दिशा में वो सोचेंगे। ठीक, तो इस चीज़ को भी आप ध्यान में रखेंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, समालोचनात्मक चिंतन में प्रमाण की क्या भूमिका होती है। बताना है आपको कि प्रमाण का तार्किक और सुनियोजित रूप से मूल्यांकन किया जाना चाहिए या प्रमाण को बिना विश्लेषण के स्वीकार किया जाना चाहिए, तो ये बिल्कुल ही गलत हो जाएगा। फिर है हमारा थर्ड ऑप्शन, समालोचनात्मक चिंतन के लिए प्रमाण अप्रासंगिक होता है, व्यक्तिगत राय के पक्ष में प्रमाण की उपेक्षा की जानी चाहिए, बिल्कुल नहीं। इसमें ऑप्शन जो फर्स्ट है हमारा, प्रमाण का तार्किक और सुनियोजित रूप से मूल्यांकन किया जाना चाहिए। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, समावेशी शिक्षा में क्या शामिल है। आपको बताना है कि समावेशी शिक्षा में इनमें से क्या शामिल है। एजुकेशन फॉर ऑल, ठीक, आपको इसमें बताना है, पहला ऑप्शन है हमारा सभी शिक्षार्थियों के लिए मानक पाठ्यचर्या, नहीं ये बिल्कुल ही गलत है। उसके बाद दूसरा ऑप्शन है हमारा विद्यार्थियों का उनकी योग्यता के आधार पर पृथक्करण व वर्गीकरण, नहीं, हमारी समावेशी शिक्षा जो है एजुकेशन फॉर ऑल है ये, इसमें आप विद्यार्थियों को उनकी योग्यताओं के आधार पर पृथक्करण या उनको वर्गीकृत नहीं कर सकते, उनका वर्गीकरण नहीं कर सकते हैं। ठीक, विशेष आवश्यकता वाले शिक्षार्थियों को केवल व्यावसायिक शिक्षा का प्रावधान करना है, बिल्कुल भी नहीं। अब है फोर्थ ऑप्शन हमारा व्यक्तिगत मतभेदों की पहचान के परिणाम स्वरूप पाठ्यचर्या में क्या होना चाहिए, लचीलापन होना चाहिए। ठीक, तो ये ऑप्शन फोर जो है हमारा फोर्थ नंबर का बिल्कुल ही सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, फिर अजर्शन और रीजन का क्वेश्चन आ गया। निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। अभिकथन ए दिया है हमारा, अभिकथन है बच्चों में संज्ञानात्मक विकास पर भाषा के प्रभाव पर जीन पियाजे और लेव वाइगोत्स्की के दृष्टिकोण में भिन्नता है।
और रीज़न इसका क्या दिया है, खोज अधिगम में शिक्षक अवसर प्रदान करता है और विद्यार्थी स्वयं जानकारी प्राप्त करने के लिए उन्मुख होते हैं। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो अब जो हमारा अभिकथन दिया है, अजर्शन है बच्चों के में संज्ञानात्मक विकास पर भाषा के प्रभाव पर जीन पियाजे और लेव वायगोत्स्की जो है उनके दृष्टिकोण में भिन्नता है, ये सही हो जाएगा। हमारा अजर्शन जो है सही है और इसका रीज़न जो दिया है वो भी बिल्कुल सही है, लेकिन रीज़न इसका नहीं है, ठीक, इसकी व्याख्या नहीं करता है अजर्शन के हमारे। सही तो ये अपने अपने जगह पर दोनों हैं, ठीक। तो इसमें क्या हो जाएगा, ए सही है, ए और आर दोनों सही है, किंतु आर जो है ए का सही व्याख्या नहीं करता है, ठीक। ऑप्शन नंबर सेकेंड, ए और आर दोनों सही है परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा समूह उन विशिष्टताओं का सही ढंग से उल्लेख करता है जो प्रतिभाशाली विद्यार्थियों और कक्षा में अन्य विद्यार्थियों के बीच आमतौर पर भिन्न होते हैं? आपको बताना है इसमें से पहला हमारा ए जो दिया है, समग्र समझ की अग्रवर्ती गहनता, यह सीखने की तेज गति, समझ के लिए दूसरों पर अधिक निर्भरता और शारीरिक विकास की तेज गति। इसमें ऑप्शन जो हमारा ए और बी है बिल्कुल सही है, समझ की अग्रवर्ती गहनता होती है और सीखने की तेज गति भी होती है, ठीक। तो क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए और जो बी है हमारा सही है, सी और डी बिल्कुल भी गलत है, हमारा बिल्कुल भी सही नहीं है। ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल ही सही है। देखते हैं, हाँ एक चीज़ और, अगर आपको ये सारे क्वेश्चन इंग्लिश में चाहिए तो आप वो भी कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं इसको इंग्लिश में भी प्रोवाइड करवा दूंगी, ठीक। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा, श्रवण बाधिता के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? आपको बताना है कि श्रवण बाधिता जो है उसके संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। पहला है, श्रवण बाधिता बच्चे के प्रभावी ढंग से संवाद करने की क्षमता को प्रभावित कर सकती है। दूसरा, सभी श्रवण बाधिता वाले बच्चों को संवाद करने के लिए सांकेतिक भाषा यानी कि साइन लैंग्वेज का उपयोग करने की आवश्यकता होती है। तीसरा है हमारा ऑप्शन, बच्चे के पास तेज आवाज़ें करके बच्चों की बच्चे की सुनने की अक्षमता यानी कि जो श्रवण बाधिता है का विश्वसनीय तौर पर परीक्षण किया जा सकता है। बिल्कुल भी गलत है ये। श्रवण बाधिता हमेशा कान की किसी शारीरिक समस्या के कारण होती है। ये ऑप्शन जो है हमारे तीनों गलत हैं। पहला ऑप्शन जो है हमारा श्रवण बाधिता बच्चे के प्रभावी ढंग से संवाद करने की क्षमता को प्रभावित कर सकती है, ठीक। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, समावेशन के संदर्भ में पाठ्यचर्या सीखने की अपेक्षाएं। यहाँ पे आपका खाली स्थान दिया है में समान है, जबकि में भिन्न है, वे भिन्न है। आपको बताना है कि यहाँ पे खाली स्थान पर क्या, इनमें से क्या होगा, संवर्धन या गतिवर्धन, संशोधन या समायोजन, गतिवर्धन संवर्धन या समायोजन संशोधन। तो इसमें जो ऑप्शन फोर है हमारा, समावेशन के संदर्भ में पाठ्यचर्या सीखने की अपेक्षाएँ समायोजन में समान है, जबकि वे संशोधन में भिन्न है। यहाँ पे जो हो जाएगा हमारा समायोजन में ये समान है, लेकिन संशोधन में क्या है, ये भिन्न होती हैं। ठीक, इस चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, संरचनावादी सिद्धांतकारों के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं होगा? कौन सा कथन इनमें से सही नहीं है ये आपको बताना है। तो सबसे पहले क्या सही है उसे हम निकाल लेते हैं। ज्ञान व्यक्तिपरक है, बिल्कुल सही है ये हमारा। शिक्षार्थी अपने सामाजिक और सांस्कृतिक संदर्भ में ज्ञान की रचना करते हैं, ये भी जो है हमारा सही है। उसके बाद है हमारा ज्ञान बहुलवादी और बहुविध है, ये भी सही है, लेकिन जो ऑप्शन थर्ड है हमारा प्रभावी अधिगम सुनिश्चित करने के लिए शिक्षार्थियों को बाहरी रूप से प्रेरित करने की आवश्यकता है। बात यहीं पे गड़बड़ है, शिक्षार्थियों को बाहरी रूप से प्रेरित करने की आवश्यकता नहीं है। शिक्षार्थी या किसी को भी कोई कार्य करने के लिए आंतरिक रूप से अभिप्रेरित होना चाहिए या आंतरिक अभिप्रेरणा सबसे बेस्ट होता है हमारा। ठीक, अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा आंतरिक अभिप्रेरणा का उदाहरण है? अब यहाँ पर आंतरिक अभिप्रेरणा आ गया। जो हमारा अभिप्रेरणा है दो टाइप का होता है, जैसे बाह्य और आंतरिक। तो बाह्य जो होता है उसमें सिर्फ आप जो होता है अवार्ड वगैरह इन सारे चीज़ों के लिए पुरस्कार जो होते हैं किसी फ़ायदे के लिए कोई काम करते हैं तो वो बेहतर नहीं माना जाता है। आंतरिक अभिप्रेरणा का उदाहरण देखते हैं, शिक्षक को प्रभावित करने के लिए परियोजना को पूरा करना, ये बिल्कुल ही गलत है। व्यक्तिगत आनंद के लिए एक वाद्य यंत्र बजाना या डांट से बचने के लिए पढ़ाई करना या पुरस्कार राशि के लिए प्रतियोगिता में भाग लेना, ये सारी चीज़ें हैं जो पुरस्कार राशि के लिए प्रतियोगिता में आप भाग ले रहे हैं, ये क्या है, ये बाह्य जो अभिप्रेरणा है वो है। डांट से बचने के लिए आप पढ़ाई कर रहे हैं या शिक्षक को प्रभावित करने के लिए कोई कार्य कर रहे हैं कि शिक्षक तारीफ करेगा वगैरह वगैरह जो होता है, ये सारी चीज़ें बाह्य होती हैं। लेकिन जो व्यक्तिगत आनंद के लिए या अपनी खुशी के लिए आप आंतरिक रूप से प्रेरित होकर कर रहे हैं वो हमारा क्या होता है, आंतरिक अभिप्रेरणा का उदाहरण होता है। जैसे आप व्यक्तिगत आनंद के लिए कोई वाद्य यंत्र बजा रहे हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा असर्शन और रीजन का। निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन करना है। अब असर्शन जो है हमारा अभिकथन, शिक्षकों को विद्यार्थियों में विशेष जाति समूहों के बारे में रूढ़िवादिता को तोड़ने के लिए कड़ी मेहनत करनी चाहिए। और इसका रीजन दिया है जो है, शिक्षा का एक प्रमुख उद्देश्य विद्यार्थियों को समालोचनात्मक आत्मचिंतन के लिए प्रोत्साहित करना है।
आपको बताना है कि इसमें से कौन सा सही है। तो हमारा जो अभिकथन है वो भी बिल्कुल सही है कि शिक्षकों को विद्यार्थियों में विशेष जो भी जाति समूह है उनके बारे में रूढ़िवादिता, जो भी रूढ़िवादी विचार हैं, जो भी रूढ़िवादिता है उनको तोड़ने के लिए कड़ी मेहनत करनी चाहिए, बिल्कुल सही है। और इसका रीज़न क्या है कि शिक्षा एक प्रमुख उद्देश्य, शिक्षा का एक प्रमुख उद्देश्य विद्यार्थियों में समालोचनात्मक आत्मचिंतन करने के लिए प्रोत्साहित करना है। तो अजर्शन भी जो हमारा सही है और रीज़न भी सही है, ठीक। तो सबसे पहले हमें चेक करना है क्या हमारा अभिकथन जो है अजर्शन है सही है, हाँ सही है। रीज़न जो दिया है वो सही है, हाँ रीज़न भी सही है। तो अब ये देखना है हमें कि रीज़न जो है वो अजर्शन का हमारा जो अभिकथन है उसकी सही व्याख्या करता है, तो बिल्कुल ही करता है। तो इसमें क्या हो जाएगा, ए और आर दोनों सही है तथा आर ए की सही व्याख्या है, ऑप्शन फोर, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा महारत यानी कि निपुणता, लक्ष्य और प्रदर्शन। लक्ष्य में क्या अंतर है? महारत जो लक्ष्य है हमारा और प्रदर्शन लक्ष्य, इनमें आपको अंतर बताना है। महारत लक्ष्य विफलता से बचने पर केंद्रित होते हैं, जबकि प्रदर्शन दूसरे से अनुमोदन और मान्यता प्राप्त करने पर केंद्रित होते हैं। ये बिल्कुल भी गलत है हमारा। दूसरा है महारत लक्ष्य अपने कौशल और कार्य की समझ में सुधार करने पर केंद्रित होते हैं, जबकि प्रदर्शन लक्ष्य उच्च ग्रेड प्राप्त करने या बाहरी पुरस्कार प्राप्त करने पर केंद्रित होते हैं। और तीसरा है हमारा महारत लक्ष्य दूसरों से अनुमोदन प्राप्त करने पर केंद्रित होते हैं, जबकि प्रदर्शन लक्ष्य विफलता से बचने पर केंद्रित होते हैं। आखिरी ऑप्शन है हमारा महारत लक्ष्य में दूसरे के साथ प्रतिस्पर्धा करने के लिए एक निश्चित स्तर के प्रदर्शन को प्राप्त करने पर ध्यान केंद्रित किया जाता है, जबकि प्रदर्शन लक्ष्य में खुद के कौशल और कार्य की समझ में सुधार करने पर ध्यान केंद्रित किया जाता है। तो ये जो है हमारा दोनों ही गलत है। इसमें क्या है, जो हमारा महारत लक्ष्य है अपनी कौशल और कार्य की समझ में सुधार करने पर केंद्रित होता है, जबकि प्रदर्शन लक्ष्य में क्या होता है, उच्च ग्रेड प्राप्त करने या बाहरी पुरस्कार प्राप्त करने पर यह केंद्रित होता है। नाम से यह स्पष्ट है कि प्रदर्शन यानी कि उच्च ग्रेड आप प्रदर्शित कर रहे हैं या लक्ष्य जो उच्च ग्रेड प्राप्त करने या बाहरी पुरस्कार के लिए आप कुछ भी कर रहे हैं, ठीक, प्रदर्शन लक्ष्य ये हमारा है, ठीक। अगला क्वेश्चन है भाई बहन के रिश्ते, आपको बताना है कौन सा सही है। माता पिता और साथियों के साथ संबंधों से भिन्न होते हैं और बाल्यावस्था में समाजीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, या माता पिता और साथियों के संबंध के समान और बाल्यावस्था में समाजीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, या थर्ड ऑप्शन है हमारा केवल प्रारंभिक बाल्यावस्था में ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, या समाजीकरण में अधिक भूमिका इनकी नहीं है। तो ये जो है हमारा फोर्थ नंबर बिल्कुल ही गलत है, समाजीकरण में इनकी भूमिका होती है और केवल प्रारंभिक बाल्यावस्था में महत्वपूर्ण भूमिका नहीं निभाते हैं, ठीक।
और हमारा जो है माता पिता, अब ये दो ऑप्शन हमारे पास बचे, ये दोनों पहले ही हमारा निकल गया। अब दो बच्चे माता पिता और साथियों के साथ संबंधों से भिन्न होते हैं और बाल्यावस्था में समाजीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, या माता पिता और साथियों के संबंधों के समान है। तो ये जो होते हैं, ये हमारा ऑप्शन पहला जो बिल्कुल सही है, माता पिता और अन्य साथियों के संबंधों से ये भिन्न होते हैं, भाई बहन के रिश्ते जो होते हैं, ठीक, सबसे अलग होते हैं और बाल्यावस्था में समाजीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारा, फिर अजर्सन और हमारा रीजन का क्वेश्चन आ गया। अभिकथन है, बच्चों के बीच विकासात्मक दरों में काफ़ी भिन्नताएँ मौजूद होती हैं। अब इसका कारण क्या दिया है कि विकासात्मक अंतर आनुवांशिक और अनुभवात्मक विविधताओं की जटिल अंतःक्रिया का अनिवार्य परिणाम है। ठीक, तो पहला जो अजर्सन है हमारा बिल्कुल ही अभिकथन सही है कि बच्चों के विकासात्मक दरों में काफ़ी भिन्नताएँ मौजूद होती हैं और इसका रीज़न दिया है कि विकासात्मक अंतर आनुवांशिक और अनुभवात्मक विविधताओं की जटिल अंतःक्रिया का एक अनिवार्य परिणाम है। दोनों ही सही है हमारा। अब इसे हमें देखना रहता है लास्ट में कि ये जो रीज़न दिया है वो क्या ये अभिकथन अजर्सन की सही व्याख्या कर रहा है, तो बिल्कुल ही सही व्याख्या कर रहा है। तो ये ऑप्शन फोर है जो हमारा सही है। ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है, कर रहा है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथन में विकास के किस सिद्धांत को दर्शाया गया है? जो बच्चे अपने शुरुआती वर्षों में भाषा सीखने के लिए अनुकूल वातावरण से वंचित रहते हैं, उन्हें बाद में, बाद के जीवन में भाषा चुनने में थोड़ी कठिनाई होती है। ऑप्शन क्या है हमारा? पहला ऑप्शन है, भाषा का विकास पूरी तरह आनुवंशिकी पर निर्भर है। भाषा और अनुभूति जटिल रूप से परस्पर संबंधित है। विकास अव्यवस्थित और अप्रत्याशित होता है या भाषा के विकास का एक संवेदनशील काल है। तो जो है हमारा फोर्थ ऑप्शन, भाषा के विकास का एक संवेदनशील काल है। ठीक, भाषा के विकास का एक संवेदनशील काल है, ये ऑप्शन हमारा बिल्कुल ही सही है क्योंकि अर्ली चाइल्डहुड जो होता है वो हमारा सेंसिटिव या क्रिटिकल पीरियड लैंग्वेज डेवलपमेंट के लिए माना जाता है, लैंग्वेज विकास के लिए, भाषा विकास के लिए। ठीक, इस चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे। अगला जो है हमारा, वह विद्यार्थी जो पठन वैकल्य से जूझ रहा है वो उनको पढ़ना सिखाया जा सकता है। कैसे? उन्हें कई विकर्षणों के अध्ययन करने के लिए प्रोत्साहित करके या उच्च ग्रेड स्तर के पठन ग्रंथ प्रदान करके या सुधारात्मक पठन सुनिश्चित करने के लिए सख्त दंड से के उपयोग के माध्यम से। दंड आपको बिल्कुल भी नहीं देना है। ठीक, और आता है हमारा ऑप्शन फोर बचा जो बिल्कुल सही है, प्रणालीगत ध्वन्यात्मक प्रशिक्षण के माध्यम से। ठीक, अगला क्वेश्चन है, बोध आधारित शिक्षण का अंतर्निहित सिद्धांत यह विश्वास है कि शिक्षार्थियों की क्षमताएँ और आवश्यकताएँ विविध हैं जिन्हें मानक निर्देशों पर ध्यान केंद्रित किए बिना पूरा नहीं किया जा सकता है, या शिक्षार्थी निष्क्रिय प्राप्त करता है और शिक्षक के पास सही ज्ञान है, या ऐसा करने के लिए एक सुविधाजनक वातावरण प्रदान किए जाने पर शिक्षार्थी ज्ञान का निर्माण कर सकते हैं।
और फोर्थ ऑप्शन है हमारा शिक्षार्थी कम जानते हैं और शिक्षण में विद्यार्थियों के लिए तथ्यों का प्रसारण शामिल है। बताना है आपको, शिक्षार्थी कम नहीं जानते, शिक्षार्थी निष्क्रिय प्राप्तकर्ता भी नहीं होते, शिक्षार्थी जो होते हैं वो एक्टिव बिल्डर होते हैं, सक्रिय निर्माणकर्ता होते हैं ज्ञान के। शिक्षार्थी की समस्याएँ और आवश्यकता विविध हैं जिन्हें मानक निर्देशों पर ध्यान केंद्रित बिन किए बिना पूरा नहीं किया जा सकता। ये भी गलत है। ऑप्शन जो थर्ड है हमारा, ऐसा करने के लिए एक सुविधाजनक आपको वातावरण प्रदान करना पड़ेगा और करना भी चाहिए। तथा शिक्षार्थी क्या होते हैं, ज्ञान का निर्माण करते हैं। शिक्षार्थी एक्टिव बिल्डर होते हैं, ज्ञान का वो सक्रिय निर्माण करता होते हैं, निर्माण करते हैं। ठीक, अगला क्वेश्चन है, जटिल समस्याओं से जूझ रहे अमन के समस्या समाधान कौशल विकसित करने में एक शिक्षक किस प्रकार से मदद कर सकता है? अब आपको बताना है कि शिक्षक किस प्रकार से मदद कर सकता है अमन जो कि समस्या समाधान कौशल विकसित उसका करना है, जटिल समस्याओं से वो जूझ रहा है, उसे मंथन करने और विचार उत्पन्न करने के लिए प्रोत्साहित करके या उससे कह के कि वो समस्या को ही सुलझाना छोड़ दे। तो ये आप कहेंगे तो बिल्कुल ही गलत हो जाएगा यहाँ की तुम समस्या को ही समझाना सुलझाना छोड़ दो। और फिर तीसरा हमारा उसे प्रयोग करके जोखिम लेने के लिए हतोत्साहित करके, हतोत्साहित नहीं करना आपको छात्रों को, उसे उत्तर प्रदान भी नहीं करना है। तो ऑप्शन जो फर्स्ट है हमारा, उसे मंथन करने और विचार उत्पन्न करने के लिए आपको क्या करना है, प्रोत्साहित करना है विद्यार्थी को। ठीक, ऑप्शन फर्स्ट हमारा बिल्कुल ही सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माध्यमिक कक्षाओं में अधिगम के लिए एक अनुकूल कक्षा का वातावरण किस पर केंद्रित होना चाहिए? सजा और शर्मिंदगी के डर पर होना चाहिए या सहकारी अधिगम या प्रतिस्पर्धी लोकाचार या अनुबंधन और पुनर्बलन पे? अनुबंधन और पुनर्बलन पे नहीं होना चाहिए, प्रतिस्पर्धी लोकाचार भी नहीं और जो सजा और शर्मिंदगी का डर भी नहीं होना चाहिए। यहाँ पे क्या होना चाहिए? ऑप्शन जो सेकेंड है हमारा, सहकारी अधिगम पर केंद्रित होना चाहिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेव वाइगोत्स्की का मानना था कि विकास, इनका क्या मानना है, विकास प्रकृति में असंतत है या अनुवांशिक प्रोग्रामिंग का खुलासा है या सीधे परिपक्वता के परिणाम से होता है या सीधे सामाजिक संपर्क से होता है। तो ये जो है ये इन्होंने नहीं कहा है कि अनुवांशिक प्रोग्रामिंग का खुलासा, ये सारी चीज़ें इन्होंने नहीं कही है। इनका मानना है कि ये सीधे सामाजिक संपर्क के परिणाम से होता है, लेव वाइगोत्स्की का। ठीक, क्योंकि वाइगोत्स्की का जो थ्योरी का नाम है, उनके सिद्धांत का नाम ही है सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत, सोशियो कल्चरल अप्रोच। ठीक, एस सी एल से आप याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा सोशल कल्चर और लैंग्वेज, ये वाइगोत्स्की का सिद्धांत आप इसे ध्यान में रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, पियाजे के अनुसार गुणात्मक रूप से चार विकल्प विभिन्न अवस्थाएँ कौन सी हैं? दुनिया की विभिन्न संस्कृतियों में व्यापक रूप से भिन्न है, या उदाहरण देकर समझाते हैं कि बच्चों का जो है मन लघु वयस्क है, या बच्चों की जेनेटिक कोड पर निर्भर होती है, या फोर्थ ऑप्शन है बच्चों के विकास के सार्वभौमिक पैटर्नों का प्रतिनिधित्व करती है। तो ऑप्शन चौथा ये हमारा सही हो जाता है यहाँ पे कि बच्चों के विकास के सार्वभौमिक पैटर्नों का प्रतिनिधित्व करती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से हाँ एक चीज़ और यहाँ पे आप ध्यान में रखेंगे, पियाजे का जो चारों स्टेज है हमारे इंद्रिय गाम, गामक यानी कि sensory motor pre operational stage और कॉन्क्रीट ऑपरेशनल और फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज। जो सेंसरी मोटर हमारा है वो ज़ीरो से दो वर्ष है, ये भी आप ध्यान में रखेंगे। और प्री ऑपरेशनल स्टेज दो से सात, फिर हमारा आ जाता है कॉन्क्रीट यानी कि मूर्त संक्रियात्मक अवस्था जो है वो सात से ग्यारह वर्ष, और जो है हमारा फॉर्मल ऑपरेशनल यानी कि औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था इसका ग्यारह एंड एबव है। ये चीज़ आप ध्यान में रखेंगे। ठीक, अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत की सीमा है? इनकी क्या संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत की सीमा है वो आपको बताना है। वह संज्ञानात्मक विकास में भाषा की भूमिका पर अत्यधिक बल देता है, या वह संज्ञानात्मक विकास में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को ध्यान में नहीं रखता है, या तीसरा ऑप्शन है हमारा वह संज्ञानात्मक विकास में जैविक कारकों की भूमिका को ध्यान में नहीं रखता है, या वह संज्ञानात्मक विकास पर संस्कृति और सामाजिक कारकों के प्रभाव को ध्यान में नहीं रखता है। तो ऑप्शन फोर जो है हमारा वही सही है, वह संज्ञानात्मक विकास पर सांस्कृतिक और सामाजिक कारकों के प्रभाव को ध्यान में नहीं रखता है, क्योंकि अभी हमने आगे पढ़ा कि समाज और संस्कृति को जो ध्यान में रखेंगे वो क्या है, वो वाइगोत्स्की है। ठीक, इस चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे। अगला क्वेश्चन है हमारा अभिकथन और रीजन का। अभिकथन दिया हुआ है कि प्रत्येक वर्ष लता जो कि कक्षा सात की शिक्षिका है, उनके क्षेत्रों में कैरियर पर चर्चा करने के लिए एक महिला गणित प्रोफेसर और एक पुरुष नर्स को अपनी कक्षा में आमंत्रित करती हैं। किसको कर रही हैं? महिला गणित प्रोफेसर और पुरुष नर्स को अपनी कक्षा में आमंत्रित करती हैं। ठीक, और इसका रीज़न जो दिया हुआ है कि लैंगिक यानी कि जेंडर अंतर जन्मजात है और समाज के माध्यम से अधिग्रहित नहीं है, ये इसका रीज़न दिया हुआ है। तो अब हमें चेक करना है कि ये जो रीज़न है ये क्या अभिकथन की सही व्याख्या कर रहा है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम चेक करेंगे अभिकथन सही है कि नहीं। तो अभिकथन हमारा सही है कि प्रत्येक वर्ष जो लता है सात की शिक्षिका है कक्षा सात की, उनके क्षेत्रों में करियर पर चर्चा करने के लिए एक महिला गणित प्रोफेसर को वो नियुक्त कर रही हैं यानी कि आमंत्रित कर रही हैं, और एक पुरुष नर्स को भी अपनी कक्षा में आमंत्रित कर रही हैं। ठीक, और इसका रीज़न दिया है कि लैंगिक यानी कि जेंडर जो है अंतर जन्मजात और समाज के माध्यम से अधिग्रहित नहीं है, ये हमारा जो रीज़न है वो गलत है और अभिकथन सही है। तो यहीं पे हमारा जो ऑप्शन नंबर वन है यानी कि ए सही है परंतु आर गलत है, ये हमारा सही उत्तर हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक प्रगतिशील कक्षा में विद्यार्थी क्या करते हैं? आपको बताना है कि प्रगतिशील कक्षा जो है उसमें विद्यार्थी अधिक प्रश्न नहीं पूछते हैं, शिक्षक से प्रश्न पूछते हैं, एक दूसरे से प्रश्न पूछते हैं या स्वयं से प्रश्न पूछते हैं।
अब यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए हैं, अब आपको बताना है इसमें से कौन सा सही है। एक प्रगतिशील कक्षा जो होती है उसमें शिक्षार्थी क्या करते हैं, अधिक प्रश्न नहीं पूछते हैं, ये गलत हो जाएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछते हैं, शिक्षक से भी पूछते हैं प्रश्न, एक दूसरे से यानी कि आपस में भी पूछते हैं और स्वयं से भी प्रश्न पूछते हैं। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन जो थर्ड है बी, सी और डी बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, पुल्लिंग या स्त्रीलिंग होने से जुड़ी अपेक्षाओं को क्या कहा जाता है? डैश कहा जाता है और इन्हें सीखा जाता है। इसमें आपको बताना है जेंडर भूमिकाएं बाल्यावस्था की सभी अवस्थाओं से लेकर वयस्कता में भी, या जेंडर स्थिरता यहाँ पे आप भरेंगे और प्रारंभिक किशोरावस्था के दौरान, या जेंडर रूढ़िवादिता कहा जाता है और इन्हें केवल मध्य बाल्यावस्था के दौरान सीखा जाता है, या जेंडर पूर्वाग्रह कहा जाता है और इन्हें मुख्य रूप से प्रारंभिक बाल्यावस्था के दौरान सीखा जाता है। तो यहाँ पे जो हो जाएगा हमारा ऑप्शन वन हो जाएगा जेंडर भूमिकाएं। पुल्लिंग या स्त्रीलिंग होने से जुड़ी जो अपेक्षाएं हैं उनको क्या कहते हैं, जेंडर भूमिकाएं कहा जाता है और इन्हें बाल्यावस्था की सभी अवस्थाओं से लेकर वयस्कता में भी यानी कि कभी भी सीखा जा सकता है। इस चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे। अब देखते हैं आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन है ये, बुद्धि के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा दृष्टिकोण शिक्षार्थियों के बीच विविधता के सम्मानपूर्ण विचार का समर्थन करता है? आपको बताना है। बुद्धि वातावरणीय कारकों से प्रभावित नहीं होती है, बिल्कुल ही नहीं, गलत है ये। बुद्धि आनुवंशिक कारकों से प्रभावित नहीं होती है, ये भी हमारा गलत है। बुद्धि को मापने के लिए बुद्धिलब्धि परीक्षण ही एकमात्र साधन है, बिल्कुल भी नहीं। और आखिरी क्वेश्चन है, आखिरी जो ऑप्शन है हमारा, बुद्धि जो है बहुआयामी है और समय के साथ बदल सकती है, ये बिल्कुल ही सही है। सो गाइज आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। अगला जो होगा हमारा प्रीवियस ईयर ही लगाएंगे या प्रैक्टिस सेट भी लेकर आपके लिए चैनल पर आएंगे। सो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए चैनल से जुड़े रहें। Abhyuday Classes UP को जाते वक्त सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे, एक बार प्लीज़ सब्सक्राइब, और वीडियो पसंद आएगी, आपके लिए हेल्पफुल लगी हो, थोड़ी बहुत भी कुछ थोड़ा बहुत भी आपने सीखा तो प्लीज़ एक बार चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करते जाइएगा। Okay, thank you.